ठीक है, अभी बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें हम face reading से जुड़ी हुई देखना वाले हैं। अभी आप लोग जितने लोग भी कनेक्टेड हैं, आपके पास नोटबुक और पेन है, मैं जो चीजें बता रहा हूं नोट इट डाउन, उसको नोट कर लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं और ये एडिशनल कंटेंट है, ये आपके प्री रिकॉर्डेड कोर्स में नहीं है। Okay, let's see what's here. सबसे पहले अभी हम देखेंगे आज आपके आईज का कलर, करेक्ट। ये जो आप देख रहे हैं कंटेंट पंकज, ये कंटेंट एडिशनल कंटेंट है, ये आपके कोर्स में नहीं है, ये मैं आपको एडिशनल सिखा रहा हूं। तो आपको हर मिरेकल सेशन में आप आओगे तो कुछ एडिशनल सीखने को मिलेगा। ओके, अभी हम देखने वाले eyes color. हमारे आईज के अंदर कलर होता है। किसी की आपने देखा होगा भूरी आईज होती है, किसी की काली आईज होती है, black eyes होती है, किसी की blue eyes भी होती है, करेक्ट। तो आपकी आईज का कलर आपके लिए क्या बताता है वो हम देखने वाले हैं। और आपका कोई भी डाउट हो तो लास्ट में हम लोग हर मिरेकल सेशन में लास्ट में क्यू एंड ए सेशन करते हैं, जिसमें आपका जो भी डाउट होगा हम लोग क्लियर करेंगे। करेक्ट, एब्सोल्युटली करेक्ट सुनील। ठीक है, फर्स्ट देखते हैं blue eyes वाले लोग कैसे होते हैं। ठीक है, जिनकी blue eyes होती है, नीली आंखें होती है, ये लोग हाई सेल्फ अवेयरनेस वाले लोग होते हैं। साथ में इनके अंदर क्यूरियोसिटी बहुत ज्यादा होती है, बहुत क्यूरियस होते हैं। कभी भी ये अगर कहीं किसी नए सिटी में जाते हैं, जो blue eyes वाले लोग हैं, तो ये लोग हमेशा वो चीजें देखने की कोशिश करते हैं जो इनके लिए नई है। मतलब कुछ नया ट्राई करने का इनके अंदर एक जुनून होता है, एक पैशन होता है कि मुझे ये ट्राई करना है। काफी क्यूरियस होते हैं नई चीजों को लेके। ऑब्जर्वर बहुत अच्छे होते हैं, चीजों को बहुत अच्छे से ऑब्जर्व करते हैं, गुड ऑब्जर्वर्स। साथ में दे हार्डली ट्रस्ट एनीवन। अगर इनकी लाइफ में कोई नया पर्सन आया है तो उस पर एकदम से ट्रस्ट नहीं करेंगे। जनरली हम नहीं करते, बट blue eyes वाले थोड़े एक्सट्रीम होते हैं। अगर कोई इनकी लाइफ में एक साल से है तो भी उस पर ट्रस्ट नहीं करेंगे, because they hardly trust on anyone. ये इनकी personality के बारे में बताता है। अब ये जो चीज है जितनी भी मैं सिखा रहा हूं आपको, इसको प्रैक्टिकल लाइफ से जोड़ के देखना है। blue eyes इतनी ज्यादा कॉमन नहीं है, बट फिर भी लोगों की होती है। सबसे ज्यादा black eyes, grey eyes, hazel eyes, and hazel भी बहुत कॉमन नहीं है, ब्राउन, ग्रे और ब्लैक सबसे कॉमन है। उसके बारे में अभी आगे देखने वाले हैं। बट blue eyes बहुत ऐसा नहीं है कि कहीं भी नहीं है, बहुत सारे लोगों की मैंने रीडिंग की है जिनकी blue eyes होती है। तो आप अब जब भी रीडिंग करेंगे तो blue eyes के लिए आपको पता है कैसे लोग होते हैं, आप पॉइंटर्स नोट कर लो। High self awareness, very curious, good observer, hardly trust anyone. Okay, अब हम देखने वाले हैं brown eyes. जिसकी brown eyes होती है वो कैसे होते हैं।
They are very creative and energetic person. अगर कोई brown eyes है, अभी जितने लोग भी कनेक्टेड है, can you just type I in the chat box अगर आपकी brown eyes है। brown eyes वाले, अच्छा आपकी है तो can you relate with this? Creative होते हैं, एनर्जेटिक होते हैं, हाई एंड्योरेंस पावर होती है। हाई एंड्योरेंस पावर मतलब अगर ये लोग बिजनेस करेंगे तो ये बहुत जल्दी हार नहीं मानेंगे, इनमें नेवर गिव अप एटीट्यूड होता है, बहुत जल्दी क्विट नहीं करते हैं। साथ में नेचर लवर होते हैं, इनको नेचर के पास रहना अच्छा लगता है। And they prefer to be independent. ये कभी भी किसी के अंडर में, सुपरविजन में काम करने में इनको दिक्कत आएगी। बेसिकली ये जो brown eyes वाले लोग होते हैं, इनके लिए अगर करियर चूज करना हो तो इनके लिए बिजनेस एक अच्छा करियर होता है। कोई भी बिजनेस डालेंगे तो ज्यादा सक्सेसफुल होते हैं जॉब से ज्यादा। साथ में इनको एडवेंचर्स अच्छा लगता है, ये ऐसी जगह जैसे वाइल्ड लाइफ सफारी, ऐसी जगह जाना इनको अच्छा लगता है। कई बार ये अपने प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करते हैं, बट प्रॉपर्टी से ज्यादा कई बार अपने घूमने में इन्वेस्ट करते हैं, एडवेंचर में इन्वेस्ट करते हैं। इनको एडवेंचर एज अ एसेट लगता है, जो अच्छी बात है। आपको कोई चीज, कोई भी आप एक्सपीरियंस कर रहे हो। How many of you went to any sanctuary, any wild life? कितने लोग वाइल्ड लाइफ में गए कभी? Tell me in the chat box. Okay, Kinjal एकदम सही है। ओके, शाहब, शाहब साबिर एकदम सही है, लॉन्ग अगो, ठीक है। तो जिनकी brown eyes होती है, ये लोग बहुत ज्यादा कोशिश करते हैं कि हम एडवेंचर को जिए, वाइल्ड लाइफ में जाएं, जू में जाएं या फिर किसी वाटरफॉल पे जाएं। तो ये थोड़े नेचर लवर, लवर टाइप और एडवेंचर टाइप लोग होते हैं जिनकी brown eyes है, दे कैन रिलेट। ओके, अब देखते हैं hazel eyes वाले कैसे लोग होते हैं। आ, श्रद्धा, आपकी जितनी भी क्वेरीज हैं at the end of session आपकी क्वेरीज कितनी भी होगी मैं रिजोल्व करके उठने वाला हूं। तो जितनी भी क्वेरीज है पूरे मंथ में आपने जो भी सीखा है उससे रिलेटेड भी क्वेरी है तो भी आप लास्ट में पूछ सकते हैं हर मिरेकल सेशन में। hazel eyes वाले लोग कैसे होते हैं? ये लोग बिंदास लोग होते हैं, काफी बिंदास होते हैं। जैसे जिनके डिम्पल पड़ता है गाल, गालों पे, जिनके भी डिम्पल पड़ता है वो भी थोड़े बिंदा, बिंदास टाइप लोग होते हैं, थोड़े फ्लर्टियस नेचर होता है। ऐसी जिनकी hazel eyes होती है, hazel eyes कैसी होती है? टाइगर टाइप आंखें। टाइगर की आईज याद है आपको कैसी होती है? हेजल कोई कलर नहीं है बट एक टाइप है। तो जिनकी ऐसी hazel eyes होती है ये लोग केयर फ्री और करेजियस लोग होते हैं, हिम्मत होती है। Plus they are highly sensitive, highly sensitive to emotions. कोई इनको थोड़ा सा भी कुछ गलत बोल देता है तो ये बुरा मान जाते हैं, नाराज हो जाते हैं, दुखी हो जाते हैं। इनका नेचर ऐसा होता है hazel eyes वालों का। तो आप इसको प्रैक्टिकल लाइफ से कैसे जोड़ेंगे? Everyone come on, everyone, you are going to become a face reader. इसको आप प्रैक्टिकल लाइफ से कैसे जोड़ोगे? अब किसी हेजल लाइफ वाले पर्सन से आप डील कर रहे हो तो आपको पता है ये हाईली सेंसिटिव है। अगर मैं इसको कुछ भी ऐसा बोल दूंगा जो इसको अच्छा नहीं लगा तो बहुत दुख, दुखी हो जाएगा या बुरा मान जाएगा। ये बिंदास होते हैं, बट जब बात आती है इनकी सेल्फ एस्टीम की या फिर इमोशंस की, तब ये बहुत सेंसिटिव होते हैं। Hazel eyes people.
Okay, अब आई थिंक grey eyes बहुत सारे लोगों की है यहां पर। Can you tell me in the chat box किस किस की grey eyes है? अब grey eyes वाले लोग कैसे होते हैं? ये लोग मूडी लोग होते हैं। इनके अंदर इंटरनल स्ट्रेंथ, जिसको बोलते हैं ना कोर स्ट्रेंथ, वो अच्छी होती है। मतलब अगर इनकी लाइफ में फॉर एग्जाम्पल अगर ये एक 25 या 24 इयर्स लड़का या लड़की है, तो इनका जब ब्रेकअप होगा तो इनका दुख तो होगा, बट इतना ज्यादा दुख नहीं होगा, क्योंकि ये इमोशनली बहुत स्ट्रांग है। साथ में they are very irritable. Irritable मतलब आप अगर इनकी बातों से सहमत नहीं होंगे, अग्री नहीं करेंगे, तो ये लोग आपसे एकदम वो हो जाएंगे, जिसको बोलते हैं एकदम अपोज में चले जाएंगे। ये अगर अभी तक तो आपके दोस्त थे, मगर जैसे ही आप इनकी किसी भी बात से अग्री नहीं करेंगे तो ये आपके एकदम अपोज में हो जाएंगे, आपको अपना दुश्मन मानने लग जाएंगे। They will treat you as your enemy. तो ये काफी मतलब इंटरेस्टिंग लोग होते हैं grey eyes जिनकी भी है। How many of you can relate all the grey eyes people in the house? All the grey, grey eyes people in the house? 100%? पक्का कल्पना आप ऐसे हो? Great. Uh, Shruti, can you relate with this? Thank you. Okay, अब हम देखेंगे black eyes, जो बहुत कॉमन है। बट एक चीज और, इससे पहले बहुत इंपॉर्टेंट एक डिस्क्लेमर है। हो सकता है आपको लगता हो कि मेरी आईज, आपकी खुद की आईज ब्लैक हो, बट आप उसको ढंग से अगर देखेंगे, अपनी फोटोग्राफ में देखेंगे जूम करके या मिरर के पास में जाके देखेंगे, तो हो सकता है एग्जैक्टली आपकी जो ये जो अंदर आपको दिखते हैं प्यूपिल, ये हो सकता है एग्जैक्टली ब्लैक नहीं हो, थोड़े ग्रे हो या थोड़े ब्राउन हो या इनमें थोड़ा हेजल कलर हो। हेजल इतना कॉमन नहीं है, बट हो सकता है ब्राउन या ग्रे हो। तो अपनी आईज को आज इस सेशन के बाद अच्छे से देखना कि आपकी एक्चुअल क्या black eyes है या grey eyes है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को लगता है मेरी black eyes है बट उनकी grey eyes होती है। बहुत सारे लोगों को लगता है मेरी grey eyes है बट उनकी black eyes होती है। तो आपको अच्छे से अपने आप को एसेस करना पड़ेगा। ओके, अब black eyes देखते हैं। ये अपने सीक्रेट्स बहुत जल्दी डिस्क्लोज नहीं करते हैं। अगर इनकी लाइफ में कुछ चीजें चल रही है तो बहुत जल्दी डिस्क्लोज नहीं करेंगे। और इनके साथ प्रॉब्लम क्या होती है, जो black eyes वाले जिनके अंदर प्यूपिल है वो ब्लैक है, ये लोग ओवर थिंकिंग से बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं। मतलब चीजों के बारे में सोचते रहते हैं, सोचते रहते हैं, उसको स्ट्रेच करते रहते हैं। मतलब अगर ये बात कर रहे हैं, मतलब ये अगर सुबह नहा रहे हैं अपने बाथरूम में, तो भी इनके दिमाग में थॉट्स, बहुत अलग थॉट्स की दुनिया में है, ये बहुत सारे थॉट्स चल रहे हैं। मतलब ये ओवर थिंकिंग से सफर करते हैं बहुत ज्यादा। black eyes बहुत सारे लोगों की है। How many of you can relate with this? All the black eyes people in the Zoom.
Urvashi, Deepali, Shweta, okay, Samyak, okay, great, Neha, thank you.